नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज का जो शेयर है वो है NLC India limited. NLC India limited के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो आज है 28 दिसंबर और दिन के साढ़े बारह बज रहे, लाइव मार्केट ओपन इस टाइम पे। एनएलसी के अंदर मुझे लगता है जो गिरावट होती है गिरावट खत्म हो चुकी है। अब यहाँ से इसका ट्रेंड रिवर्सल होगा, ये अब ट्रेंडिंग की तरफ जाएगा जिस तरह से मूवमेंट चार्ट पे दिख रहे हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिए और वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। चलिए समझते हैं एनएलसी इंडिया के बारे में। मैंने पहले भी कॉल दिया था तो पहले मेरा पहला टारगेट हिट हुआ था, उसके बाद से प्रॉफिट बुकिंग हुई थी। बट देखिए पहले प्रॉफिट पहले टारगेट के बाद भी आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि इसमें अभी आपको होल्ड करना है तो हर कॉल के अंदर आप होल्ड कर सकते हैं थर्ड टारगेट के लिए। बट आपको लगता है कि मेरे को पहला टार-, पहला टारगेट अपना प्रॉफिट इनफ है तो आप वहां से भी अपने आप को प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं एनएलसी इंडिया लिमिटेड के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले कंपनी ये गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनी है। तो बेसिकली कंपनी का काम क्या है वो समझते हैं। तो बेसिकली कंपनी निगल निग्नाइट निग्नाइट एक माइनिंग का पत्थर होता है, उसकी माइनिंग करती है, पावर जनरेशन करती है वाटर से पावर जनरेशन करती है, सोलर पैनल से पावर जनरेशन करती है, विंड से। तो बेसिकली इनका पावर जनरेशन का काम है और कोयल की माइनिंग भी करती है, कोयले की माइनिंग भी करती है। देख सकते हैं आप किस तरह से वेबसाइट पर डिजाइन है। तो बेसिकली कंपनी दो तीन सेक्टरों का वेंचर के अंदर, पावर में है, कोल माइनिंग के अंदर निग्नाइट। लिग्नाइट एक तरह का पत्थर होता है, उसकी माइनिंग करती है और कोयले से कोयले से, से भी ये बिजली बनाती है और पावर जनरेशन रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर भी कंपनी वर्किंग है। तो आप देख सकते हैं तो गवर्नमेंट सेक्टर की एनएलसी इंडिया लिमिटेड इस सेक्टर में काम करती है। बाकी आप इसकी वेबसाइट पर जाएंगे तो बेसिकली आपको वहाँ पूरी अपडेट मिल जाएगी। अब चलते हैं शेयर के अंदर चल क्या रहा वो समझते हैं। तो आज के दिन ये ओपन है, अभी ये फिफ्टी नाइन पॉइंट ट्वेंटी पे ट्रेड कर रहा है, एक परसेंट की तेज़ी के साथ ट्रेड कर रहा है ये। तो आज ये ओपन होता है अट्ठावन रुपये अस्सी पैसे पे, हाई मारता है उनसठ रुपये तीस पैसे का, लो मारा अट्ठावन रुपये पचहत्तर पैसे का, फिफ्टी टू हाई है अस्सी रुपये दस पैसे, फिफ्टी टू लो है छियालीस रुपये बीस पैसे का। पाँच दिन का अभी तक इन्हें zero point twenty five percent return दिया पाँच दिन में। वन मंथ में अभी तक इन्हें जीरो पॉइंट पच्चीस परसेंट रिटर्न दिया। सिक्स मंथ के अंदर अभी तक माइनस में six point seventy percent return दिया माइनस में। देखिए छः महीने से शेयर चला ही नहीं है, ठीक है। ईयर टू डेट के अंदर अभी तक ओनली छः परसेंट चला शेयर, लास्ट सिक्स मंथ से शेयर के अंदर मूवमेंट नहीं है। अब मुझे लगता है कि ये शेयर के अंदर मूवमेंट आएगा तो डेफिनेटली आपको जो टारगेट दे रहा हूँ इसको पोटेंशियली इसको होल्ड करना है, क्योंकि ये थोड़ा स्लो मूविंग शेयर है। जब भी इसमें आप ट्रेंड देगा तो बहुत तेज़ी से बढ़ता है। तो आपको बस अपने स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस को और टारगेट को स्ट्रिक्टली रखना है अपने साथ और इसमें अपने कैपिटल को ग्रोथ करनी है आपको। और आप ऊपर लेवल पर तो डेफिनेटली इसमें बाय कर पेशेंस साथ होल्ड रखिए, आने वाले टाइम पर अच्छी रिटर्न देगा तो आप अपने प्रॉफिट बुक कर सकते हो ऊपर लेवल पर। चलिए एनएलसी के आप मैंने nse के साइड पे आ गया, nse पे देखते हैं इसने आज के दिन अभी इसमें कितनी डिलीवरी उठा ली गई है बारह बजे तक। ये देखिए अट्ठाईस दिसंबर 2021 12 बजे तक इसमें 52 परसेंट फिफ्टी थ्री इसमें परसेंट डिलीवरी उठा ली गई है अभी तक। अभी देखिए इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं थोड़ा सा। इसके प्रमोटर के पास होल्डिंग है 79.2 एंड पब्लिक के पास है 9.36, डीआईएस के पास है 10.88 और इसमें एफआईएस की होल्डिंग है 0.56। यानी धीरे धीरे इसमें फॉरेन इन्वेस्टर भी आ रहा है, तो डेफिनेटली फॉरेन इन्वेस्टर बहुत सोच समझ के किसी भी शेयर के अंदर इन्वेस्ट करता है, ये काफ़ी चीज़ें और कम प्रमोटर के शेयर कोई प्रिविलेज पे नहीं है, तो ये सबसे अच्छा बात है। तो एफ I S की होल्डिंग इस सितंबर क्वार्टर में ही आई है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और एफ I S ने अपनी होल्डिंग भी इंक्रीज़ करी है, देखिए जीरो पॉइंट फोर्टी वन से बढ़ के हो गई जीरो पॉइंट फिफ्टी सिक्स हुई है सितंबर क्वार्टर में। तो एफ I S को लगता है कि इसमें और भी अब ट्रेंडिंग मूवमेंट आएंगे, तो इसलिए वो इन्होंने इन्वेस्ट करा। अब चलते हैं इसके बेसिकली इसके अंदर चल क्या रहा वो समझते हैं। इसके चार्ट पे आ गया, मैं डेली चार्ट ओपन कर लिया है। तो डेली चार्ट पे देखिए किस तरह से करेक्टिव होके, यानी कि जब से 52 हाई तोड़ा था, 52 के बाद से डेफिनेटली इसमें गिरावट हुई, गिरावट गया तो अब मुझे लगता है रिवर्सल यहाँ से वापस से होएगा। तो अपन को क्या लग, क्या करना है इसके अंदर, आपको 57 का स्टॉप लॉस रखना है। यहीं से 57 के स्टॉप लॉस से बाय करिए, क्योंकि जो इंडिकेशन दिख रहा है आरएसआई पे जो अप ट्रेंडिंग इंडिकेशन है और जिस तरह से एमएससीडी अब धीरे धीरे अप ट्रेंडिंग की तरफ दिख रही है। देखिए मैं समझाता हूँ आपको, कल के दिन में इसमें ये ड्रैगन फ्लाई डोजी ट्रेड हुई थी। ड्रैगन फ्लाई डोजी अगर नीचे ट्रेड होती है, चाहे येलो में हो या रेड में हो चाहे ग्रीन में हो, वो तेजी को इंडिकेशन करेगी। और ऊपर ऊपर यानी कि जैसे यहाँ पे इस एरिया में ड्रैगन फ्लाई बनता तो यहाँ पे गिरावट को डाउनफॉल आता है, चाहे वो रेड या रेड में आए चाहे ग्रीन में आए। तो जैसे ये रेड में आई तो रेड में था तो ये खुला यहाँ पे था, फिर यहाँ से गया ये ऊपर गया हाई मारा इसने, फिर वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग, फिर यहाँ पे इस पर क्लोज हुआ, इसको कहता है ड्रैगन फ्लाई डोजी। तो ड्रैगन फ्लाई डोजी के बाद जब इसमें क्लोजिंग हुई है कल के दिन ड्रैगन फ्लाई, तो आज देखिए ये बुलिश कैंडल जो बन रही है आज के दिन में, ये ना तो इन्वर्टेड हैमर बन रही है ना कुछ बन रहा है, ये बुलिश कैंडल जो बन रही है आज के दिन में यहाँ से, यानी कि इसमें बाइंग हो रही है, अच्छी खासी बाइंग के साथ ये ट्रेड कर रहा है। और आज ये बुलिश कैंडल यहाँ से ट्रेड करता है, यानी ड्रैगन फ्लाई डोजी के ऊपर क्लोज करता है, जैसे आप भी ड्रैगन फ्लाई डोजी के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। अगर ये इसको ऊपर क्लोज करता है डेफिनेटली कल के दिन में, कल के दिन भी इसमें आपको अब ट्रेंडिंग देखने को मिलेगा। और कल जो मैं टारगेट दे रहा हूँ आपको, क्योंकि इस कैंडल पे है ये शेयर इस टाइम पे, इस कैंडलों के बीच में शेयर ट्रेड करे, जैसे ही कैंडल कवर करेगा तो यहाँ से जो मेरा पहला टारगेट आएगा, यहाँ से जो अपन लेके पहला टारगेट चल रहे हैं वो चल रहा है बासठ रुपये का। बासठ का क्यों? क्योंकि ये जो कैंडल है ये कैंडल बनी है साठ रुपए की, यहाँ पे जो कैंडल बनी है बीच के बीच, क्योंकि इन कैंडलों के बीच में जैसे साठ को पार करेगा इस कैंडल के अंदर आएगा तो ये कैंडल है बासठ तक की, तो बासठ रुपये का पहला टारगेट रहेगा। तो जैसे ही बासठ रुपये का पूरा होगा तो दूसरा टारगेट आएगा अपना पैंसठ रुपये का, पैंसठ रुपये का टारगेट हिट होगा तो तीसरा टारगेट अपना उनहत्तर रुपये का। तीन टारगेट का बाय करिए, बीस से पच्चीस दिन के टारगेट दे रहा हूँ आपको। जिस तरह से चार्ट पे मूवमेंट बना है, ये देखिए किस तरह से क्लोजिंग के बाद यानी जो गिरावट हुई, गिरावट की वजह से अब ट्रेंडिंग वापस हो रहा है रिवर्सल। और जिस तरह से ये अपने बस ओनली ये डेढ़ सौ, दो सौ और टू हंड्रेड, वन फिफ्टी और हंड्रेड डेज के एवरेज मूविंग के नीचे ट्रेड कर रहा हूँ, ट्वेंटी वन डेज के एवरेज मूव जैसे ही क्रॉस मूविंग करेगा स्लाइटली अप ट्रेंडिंग तब जाएगा शेयर, तो वैसे इसमें अप ट्रेंडिंग और देखने को मिलेगी आपको। आपको फिफ्टीन सेवन के स्टॉप लॉस से बाय करिए, पहला टारगेट सिक्सटी टू, दूसरा टारगेट सिक्सटी फाइव, थर्ड टारगेट है सिक्सटी नाइन। अब देखिए थोड़ा वीकली चार्ट पे देख लेते हैं इसके।
तो वीकली चार्ट में भी अच्छी खासी कैंडल जो बन रही है, यानी दिस वीक जो कैंडल ट्रेड हो रही है काफ़ी अच्छी कैंडल है देखने लायक, क्योंकि ये जो कैंडल है हैमर कैंडल बोलते हैं इसको। जो ये हैमर कैंडल ट्रेड हो रही है ये भी तेजी का इंडिकेशन है। और इस कैंडल के ये भी जो ये तो हैंडल हैमर कैंडल, तो हैमर कैंडल दोनों बनी है, दोनों के बाद फिर से अब ट्रेंडिंग आ रहा है, डेफिनेटली इसमें अब बाइंग जरूर आएगा। तो डेफिनेटली आपको क्या करना है, आपको बस 57 के स्टॉप पर बाय करना है और आपको पेशेंस का होल्ड रखना है 20 से 25 दिन के लिए सारे टारगेट हिट होंगे। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.